हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से KAMAL ACADEMIC COACH में। आइए आज फिर से कुछ नया सीखते हैं।
Hello everyone, my name is Akanksha और आज मैं आप लोगों के लिए एमएससी का नेक्स्ट चैप्टर लेकर आई हूँ, our body nature's gifts. So let's start. हमारी बॉडी एक तरह से हमारे माइंड, हार्ट एंड सोल का निवास स्थान होता है। ये हमारे लिए नेचर का दिया हुआ एक प्रीशियस gift है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम इसको नेग्लेक्ट कर देते हैं। जितना हेल्दी हम रहेंगे उतनी ही हम ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी हमारे अंदर रहेगी। क्या आपने कभी ये सोचा है कि हमारी बॉडी पूरा दिन या डे इन और डे आउट क्या करती है? ये हमारे रेस्पिरेटरी यानी हमारे सांस लेने वाली प्रक्रिया को चलाती है, सर्कुलेटरी सिस्टम चलाती है, नर्वस सिस्टम और अदर वाइटल ऑर्गन्स को चलाती है। ये कंटिन्यूअसली एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग अपने आप इसे एडजस्ट करती रहती है, बीमारियों को डिस्ट्रॉय करती है और हमें ज़िंदा रहने के लिए फिट करती है। क्या आपने कभी अपने हार्ट को धड़कने के लिए रिमाइंड करवाया है या फिर आपके लंग्स को एक्सपांड या कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए रिमाइंड करवाया है आपके डाइजेस्टिव सिस्टम से को राइट एंजाइम को राइट टाइम पे सीक्रेट करने के लिए रिमाइंड करवाया है? नेवर। हमारी जो बॉडी है वो ब्रिलियंट पीस ऑफ मशीनरी होती है। इनफैक्ट किसी मोस्ट एडवांस कंप्यूटर से भी बेटर होती है। जैसा कि बुद्धा ने कहा है, हमारी बॉडी को बिल्कुल गुड हेल्थ में रखना एक ड्यूटी होती है, otherwise we shall not be able to keep the mind strong and clear. यदि आप हेल्दी हैं, आपकी माइंड और आपकी बॉडी हेल्दी है, तो आप अपने स्कूल में बहुत अच्छे से काम कर पाएँगे, आप एक बहुत अच्छे लीडर बन पाएँगे। तो हमेशा आप अपने आप को हेल्दी बनाए रखें, फिट रहें, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और आपकी ड्यूटी है। जैसा कि आपकी अदर रिस्पॉन्सिबिलिटी और ड्यूटी है, उसी तरह से हमें हमारी बॉडी को हेल्दी रखना भी हमारी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी और ड्यूटी है। जैसे कि माउथ वाटरिंग पेस्ट्रीज़ हैं, ब्राउनीज़ हैं, ये जितने भी फूड हैं ये रॉन्ग फूड हैं, रॉन्ग टाइप फूड्स हैं, जिसके लिए हम हमेशा भूखे ही रहते हैं, हमेशा हम हंग्री रहते हैं इन सब के लिए। आज हम इसी के बारे में पढ़ते हैं। तरुण एक यंग बॉय, ऑलमोस्ट आप ही की उम्र का, तो हमेशा मोस्टली वो फास्ट फूड भी खाना प्रेफर करता था। So let's hear what he has to say. Tarun was a smart, young and 12 years old. उसके मॉम के अकॉर्डिंग उसमें बस एक कमी थी कि वो जब भी स्टडी करता था मैथ्स एंड साइंस की तो वो एक बाउल चिप्स हमेशा never fail to reach out to a bowl of chips. उसके टीचर ने हमेशा नोटिस किया था कि वो हमेशा जंक फ़ूड ही खाता था, स्कूल कैंटीन में भी, रेसेस के दौरान भी। जब उसके फ्रेंड्स बिज़ी रहते थे खेलने में, स्कूल ग्राउंड में, रेसलिंग में, तरुण चुप रहने में ही विश्वास रखता था, वो क्वाइट रहता था। ऑफ कोर्स जब उसका माउथ, मुँह हमेशा फुल रहेगा तो शब्द कुछ ही निकलेंगे। यस, आप हम आ, सही गैस कर रहे हैं। वो हमेशा बिज़ी रहता था एक कॉर्नर में बैठ करके उसके प्लेट को साफ़ करने के लिए, हमेशा डोनट्स वगैरह खाने के लिए। उसके जो पेरेंट्स और टीचर्स थे वो उसे हमेशा धमकाते थे, उसे बोलते थे और इन सबसे दूर रहने के लिए कहते थे और हेल्दी फूड खाने के लिए कहते थे। लेकिन वो ये सोचता था कि अभी तो पूरी ज़िंदगी पड़ी है अपने फूड हैबिट्स को करेक्ट करने के लिए। और उसकी बॉडी में बहुत सारा फैट था, हेल्दी बॉडी नहीं थी। तरुण का ना निकनेम बहुत सारे लोगों ने स्कूल में उसके पीछे से उसे गोलू मटर, छोटा हाथी कहकर बुलाया करते थे और उसके जो नेबर्स थे, उसके पड़ोसी थे, उसको मम्बो जम्बो कह के बुलाया करते थे। फाइनली जब उसको सीढ़ी चढ़ने में भी प्रॉब्लम होने लगी तो उसने डिसाइड किया कि वो अपना वेट कम करेगा। वो बहुत डिटरमाइंड बॉय था। तो पर वीक ए वन के जी वेट कम करने का उसने डिसाइड किया। उसने एक्सरसाइज करने का सोचा और एंड प्रैक्टिस राइट ईटिंग का भी सोचा, आइडियल वेट अचीव कर सके इसलिए। इस अभ्यास के बाद में, इस कठिन अभ्यास के बाद में आप अपने स्कूल में बास्केटबॉल कोर्ट और फुटबॉल फील्ड में लॉरेंस लाने वाले तरुण को, स्मार्ट और सुंदर तरुण को देख सकते हैं। Now let's sum up the factors that cause obesity. अब हम हमारे मोटापे के बढ़ने के कारण को एक बार देखते हैं। अपनी बॉडी में बहुत सारी कैलोरीज का कलेक्ट हो जाना। सेकंड है कंप्यूटर और टीवी के सामने बैठते बैठे हुए ज़्यादा कैलोरी वाला, फॉर एग्जांपल चिप्स, फैट और ज़्यादा कैलोरीज वाला खाना खाना, फ्राइड फूड खाना, फास्ट फूड खाना सिर्फ अपने टेस्ट के लिए, इन सभी से हमारा मोटापा बढ़ता है। इन इजी टिप्स को फॉलो करके आप अपना वेट कंट्रोल में रखें। आप एक वीक के लिए अपना एक चार्ट बना के रखें, आपको पता चल जाएगा कि आप एनर्जेटिक हैं या अपना वेट बढ़ा रहे हैं। कभी भी ओवर ईटिंग ना करें, न्यूट्रिशन फैक्ट्स पढ़ते रहें और कम फैट वाला खाना खाएं।
ऐसा भोजन ना खाएँ जिसमें शुगर लोडेड ज़्यादा हो, जिससे आपकी कैलोरीज हाई होती जाती है। Plan your meals, regularly eat करें, डाइनिंग जितना पॉसिबल हो उतना डाइनिंग टेबल पे, और ओवर ईट को अवॉइड करें। फिज़िकली एक्टिव रहें और एलिवेटर यानी लिफ्ट को अवॉइड करके सीढ़ियाँ चढ़ने पर ज़्यादा फोकस करें। एक्सरसाइज एक्सरसाइज आपको फिज़िकली फिट और एनर्जेटिक रहने में हेल्प करती है। एक्सरसाइज के दौरान आपका जो ब्रेन है वो एक केमिकल कंपाउंड रिलीज़ करता है जिसको एंडोर्फिन कहते हैं, जो हमारी बॉडी पे एक पॉजिटिव या फिर एक कामिंग इफ़ेक्ट डालता है। रेगुलर एक्सरसाइज हमारी लाइफ में एक वे ऑफ लाइफ होना चाहिए। इसे हम सिंपल वे में भी कर सकते हैं। स्कूल वॉक करके जाएँ यदि पॉसिबल हो तो। स्टेयर्स का यूज़ करें, ना ही ना कि लिफ्ट और एस्केलेटर का। अपनी मदर के काम में हाथ बटाएँ, जैसे कि सब्जियाँ काटना, cleaning the lawn. Break time के दौरान आप प्ले करें या फिर गेम पीरियड्स के दौरान आप खेलें। फिज़िकल एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करें, जैसे कि मैच में, ड्रिल एक्सरसाइजेस में। वॉक के लिए जाएँ अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ, और या फिर साइकिलिंग करें। स्लीप, गुड स्लीप हमारे गुड हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी है। स्लीप के दौरान हमारी बॉडी खुद को रिपेयर करती है और बीमारी से लड़ने के लिए तैयार करती है। एवरेज स्लीप हमारी आठ घंटे की होनी चाहिए। How to get a good night sleep. Late night sleep avoid करनी चाहिए, रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए जिससे हमारी गुड स्लीप प्रमोट हो। हमें हमारा काम कंप्लीट करना चाहिए चार घंटे at least an hour before you wind up and go to bed. हमारे सोने के एक घंटे पहले ही हमें अपना काम कंप्लीट कर लेना चाहिए।
मैं बताऊँ ना इसमें मैं क्या पढ़ाई?
Create a good sleep environment by taking a shower, wearing comfortable sleep wear, turning off light and noise and make sure you have a clean bed, bed and pillows. यदि हम राइट ईटिंग, एक्सरसाइज और गुड स्लीप को नेग्लेक्ट करते हैं तो हम हमारी हेल्थ को ख़राब कर रहे हैं, हमारे फोकस को, हमारी क्रिएटिविटी को भी ख़राब कर रहे हैं। इस तरह हम देख सकते हैं कि राइट ईटिंग हमारी मेंटली, इमोशनली, स्पिरिचुअली के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। फिजिकल इंटेलिजेंस, फिजिकल क्वोशेंट एक एबिलिटी है जिससे हमारी बॉडी हमें जिस सिग्नल देती है ताकि हम टाइम पे उस पर रिस्पॉन्ड कर, वाइजली रिस्पॉन्ड करके हमारी हेल्थ सही बना रखें। So students, health is wealth, keep healthy. Thank you so much.